So welcome students, now we are going to see exchange of gases during respiration. तो स्टूडेंट्स अभी तक हमने देखा है कि respiration में क्या केमिकल रिएक्शंस होती हैं, लेकिन आपने नोट किया होगा उनमें गैसेस का भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो यहां पर हम यही देखने वाले हैं कि कैसे एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है in body of an organism. तो यहां पे हम पढ़ेंगे ह्यूमंस के बारे में, कुछ और एनिमल्स के बारे में और प्लांट्स के बारे में भी, कि कैसे उनके बॉडीज के अंदर गैसेस जाती हैं और कैसे उनकी बॉडीज से गैसेस बाहर आती हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स will attack कि ह्यूमंस में कैसे होता है in humans. So this is human body. और स्टूडेंट्स यहां पर हम देखेंगे सबसे पहले कि respiratory system में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होते हैं। सो आप देखें सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन जो यहां पर होता है वो यहां पर आप देखें this and this, इनको बोलते हैं student lungs, lungs and they are two in number student, जैसा कि आप देख सकते हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है respiratory system का। ये कैसे काम करता है, इसमें क्या होता है, ये सब हम आगे अभी देखने वाले हैं स्टूडेंट्स। लेकिन सबसे पहले आप ये देखो कि ये जो lungs होते हैं ये बड़े डेलिकेट होते हैं स्टूडेंट, डेलिकेट होते हैं, तो इनको प्रोटेक्शन की जरूरत है। तो इनके राउंड आप देखो ये बोन का स्ट्रक्चर होता है, उसका काम होता है lungs को प्रोटेक्ट करना और उसको बोलते हैं स्टूडेंट्स रिब केज। इस बोन के स्ट्रक्चर क्या बोलते हैं, रिब केज, राइट। तो आपको बात समझ में आई यहां पे। आप ध्यान दें इस स्ट्रक्चर पे, ये जो एक फिल्म लाइक स्ट्रक्चर है, एक मेम्ब्रेन टाइप स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं डायफ्रेगम। इसके नीचे वाला जो एरिया होता है स्टूडेंट्स, इसमें Digestive System के ऑर्गन्स होते हैं, जैसे स्टमक हो गया, इंटेस्टाइन वगैरह हो गए, और इसके ऊपर वाले रीजन में respiratory system के ऑर्गन्स होते हैं। तो ये जो डायफ्रेगम है वो हमारे बॉडी में यहां पर कहीं होता है, ठीक है। तो इसके ऊपर चेस्ट वाला रीजन है जिसमें respiratory system के ऑर्गन्स होंगे, इसके नीचे एब्डोमेन है जिसमें Digestive System के ऑर्गन्स होंगे, जैसे stomach, small intestine, large intestine, इन सब के बारे में हमने पढ़ा है स्टूडेंट्स, राइट। अब देखो स्टूडेंट्स, एक और इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताता हूं कि अगर आप इन lungs को हटा दो यहां से, राइट, तो आप देखो यहां पर एक एम्प्टी रीजन, एक कैविटी टाइप का रीजन आपको दिखेगा रिब केज के अंदर, रिब केज के अंदर और डायफ्रेगम के ऊपर, राइट। तो ये जो कैविटी है स्टूडेंट्स, इसका एक टेक्निकल नाम है, इसको बोलते हैं थोरेसिक कैविटी या फिर इसको चेस्ट कैविटी बोलते हैं। तो ऑब्वियसली चेस्ट कैविटी तो बोलेंगे इसको because this cavity is in chest, but इसका टेक्निकल नाम है थोरेसिक कैविटी, राइट स्टूडेंट्स, ठीक। तो now let's put lungs back. तो lungs कहां पे होता है स्टूडेंट्स हमारे बॉडी में? हम बोल सकते हैं lungs होता है थोरेसिक कैविटी में। अच्छा, अगर आपसे एग्जाम से पूछा जाए कि lungs की लोकेशन क्या होती है, तो देखो हम बड़े अच्छे वर्ड्स में कैसे लिखेंगे इसको कि lungs reside inside rib cage above diaphragm inside thoracic cavity, right students. अब lungs के अलावा बाकी जो ऑर्गन्स होते हैं respiratory system की, उसकी बात करते हैं स्टूडेंट्स। तो देखो जब हम सांस लेते हैं स्टूडेंट्स तो नोज के थ्रू, नोज के थ्रू हवा हमारे बॉडी के अंदर जाती है, राइट स्टूडेंट्स। और नोज में दो नॉस्ट्रिल्स होते हैं, ये एक नॉस्ट्रिल है और ये दूसरा नॉस्ट्रिल है। तो वही हम यहां पे देखेंगे स्टूडेंट्स, नॉस्ट्रिल्स के थ्रू हवा जो है बॉडी में इंटर करती है और फिर इस रास्ते से अंदर जाती है। ये जो रास्ता आपको दिख रहा है स्टूडेंट्स, इसको बोलते हैं नेसल पैसेज। क्या बोलते हैं? नेसल पैसेज। फिर हवा अंदर जाती है, इस रीजन से क्रॉस करती है। इस रीजन को हम बोलते हैं फेरिनेक्स। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? फेरिनेक्स। इसका बड़ा इंपॉर्टेंस है जो मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। फिर हवा और नीचे आती है स्टूडेंट्स। फिर आप देखो ये जो बॉक्स टाइप आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको बोलते हैं लैरिनेक्स या फिर साउंड बॉक्स। इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा भी बताऊंगा। फिर हवा और नीचे आती है स्टूडेंट्स, और इस पाइप को क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? Windpipe. Windpipe से हवा नीचे आती है, इसका टेक्निकल नाम trachea भी होता है। फिर हवा नीचे आते आते lungs के अंदर जाती है। lungs के अंदर क्या होता है मैं आपको बताऊंगा स्टूडेंट्स। अब देखो यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले आप देखो इस फेरिनेक्स के बारे में। देखो स्टूडेंट्स क्या है कि हवा यहां से आई अंदर, ठीक है। अच्छा अब देखो फूड भी हमारे बॉडी में अंदर आता है माउथ से, माउथ से, लेकिन हवा का अलग रास्ता है, वो नेसल पैसेज से आ रहा है, और फूड जो है उसका अलग रास्ता है, वो माउथ से आ रहा है, ठीक है, यहां पे। अच्छा दोनों का अलग रास्ता था, लेकिन ये वो रीजन है, ये वो एरिया है स्टूडेंट्स फेरिनेक्स, जहां पर दोनों पहुंचते हैं, दोनों पहुंचते हैं। अब इसके बाद फिर से दोनों का पाथ अलग हो जाएगा स्टूडेंट्स। फूड जो है वो किस रास्ते से नीचे जाएगा? फूड पाइप से, और हवा किस रास्ते से नीचे जाएगी? विंड पाइप से। तो आपको समझ में आया इसका इंपॉर्टेंस क्या है। इसके बाद भी फूड और हवा का अलग पाथ है और इसके पहले भी अलग पाथ था। ये अकेला वो पोर्शन है जहां पर फूड और हवा दोनों आ रहे हैं। समझ में आई बात? फेरिनेक्स, फेरिनेक्स, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा अब आप देखें ये जो हवा का पैसेज है और ये जो फूड का पैसेज है माउथ, उसके बीच में एक बोनी स्ट्रक्चर होता है, दोनों को सेपरेट करता हुआ, उसको बोलते हैं बोनी पैलेट। क्या बोलते हैं? बोनी पैलेट, राइट। अच्छा अब ये जो नेसल पैसेज है स्टूडेंट्स, नेसल पैसेज हमारा ये आपको दिख रहा है, राइट। इसमें काफी हेयर्स और म्यूकस होते हैं, होता है ना स्टूडेंट्स, ये तो आपको पता ही है कि हमारे ये पैसेज में हेयर्स होते हैं और म्यूकस होते हैं। इनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है स्टूडेंट्स। क्या इंपॉर्टेंट रोल होता है? देखो जो हवा हम बॉडी के अंदर लेते हैं उसमें बहुत डस्ट पार्टिकल होता है स्टूडेंट्स, और वो डस्ट पार्टिकल्स हमारे बॉडी के लिए यूजफुल नहीं है, इनफैक्ट हार्मफुल है। तो ये जो हेयर्स और म्यूकस यहां पे होते हैं वो डस्ट पार्टिकल्स को अंदर नहीं जाने देते हैं। तो स्टूडेंट्स हम लिख भी सकते हैं कि hairs and mucus in the nasal passage filters air, they block dust particles from entering our body. समझ में आई बात स्टूडेंट्स? This is very important. आप देखें तो हवा यहां से अंदर आई, फेरिनेक्स से गुजरी, फिर नीचे आई। अच्छा अब यहां पर मैंने आपको बताया दिस इज लैरिनेक्स या साउंड बॉक्स। तो देखो ये बड़ा इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है स्टूडेंट। देखो हम अलग-अलग टाइप की आवाजें निकाल सकते हैं। देखो मैं अलग-अलग चीजें बोल रहा हूं उतनी देर से, आप भी बोल सकते हो, राइट। तो ये अलग-अलग आवाजें जो है वो हम इस साउंड बॉक्स के कारण निकाल पाते हैं। ये साउंड बॉक्स एग्जैक्टली कैसे काम करता है वो तो हम यहां पे नहीं देखेंगे, because that is not important in this chapter, वो हम कभी और देखेंगे, राइट स्टूडेंट्स। तो हवा इस साउंड बॉक्स से होते हुए नीचे आती है, राइट। तो ये विंड पाइप से नी-, होते हुए नीचे आई और फिर lungs में चली जाएगी। अच्छा अब आप यहां पे एक और चीज देखें, आपको इस windpipe के ऊपर रिंग टाइप स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, इनको बोलते हैं रिंग्स ऑफ कार्टिलेज। अच्छा, ये कार्टिलेज क्या होता है स्टूडेंट्स? देखो स्टूडेंट्स, बोन तो आपको पता है ना, बोन हमारे बॉडी में हर जगह बोन होता है और वो बहुत हार्ड होता है स्टूडेंट्स। कार्टिलेज को आप सोच सकते हो कि बोन का एक सॉफ्टर फॉर्म होता है, ऐसा कुछ सोच सकते हो। हमारे बॉडी में बहुत जगह पे होता है ये। जैसे स्टूडेंट्स आप ईयर की बात कर लो तो ईयर को आप टच करोगे ना तो आपको कुछ यहाँ पे है ना हार्ड हार्ड सा टफ टफ सा लगेगा, लेकिन वो बोन जितना हार्ड नहीं होता है, बोन जितना हार्ड नहीं होता आपको फील होगा, तो वो कार्टिलेज है। वैसे कार्टिलेज बहुत जगह पे होता है, तो ये भी रिंग है कार्टिलेज के बने हुए स्टूडेंट्स, ठीक है। अच्छा, अब ये क्यों है यहाँ पे windpipe के ऊपर ये रिंग है कार्टिलेज के, ये क्यों है? तो देखो होता क्या है कि windpipe में होल होता है जिससे हवा अंदर जाती है, ठीक, लेकिन ये windpipe कभी भी कोलैप्स नहीं होनी चाहिए। अगर ये कोलैप्स हो गई किसी भी सिचुएशन में तो हवा अंदर नहीं जा पाएगी और हम सफोकेशन से मर जाएंगे स्टूडेंट्स। तो ये जो रिंग ऑफ कार्टिलेज है उसका काम होता है कि वो प्रोटेक्ट करे windpipe को और कभी भी उसको कोलैप्स होने नहीं दे, कोलैप्स होने नहीं दे। I hope you understand this. तो इसको हम लिख भी सकते हैं स्टूडेंट्स कि rings of cartilage prevent windpipe from collapsing in any situation. So fine students, I am sure कि अभी तक की कहानी आपको समझ में आ रही होगी। अब देखो आगे क्या होगा कि windpipe से होते हुए विंड आया और वो lungs में जाएगा, ठीक है। तो आप देखो lungs के अंदर क्या होता है वो हम देखते हैं। तो ये जो windpipe है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है, एक इस लंग में आ रही है और एक इस लंग में आ रही है, आप देख सकते हो। फिर ये जो इस लंग में आई वो फर्दर बहुत सारे ब्रांचेज में डिस्ट्रीब्यूट होगी और फिर वो ब्रांचेज फर्दर बहुत सारे ब्रांचेज में डिस्ट्रीब्यूट होती है, जैसे आप देख सकते हो स्टूडेंट्स, राइट। वैसा इस लंग में भी हो रहा है। अच्छा, अब आप देखो ब्रांचेज के बिल्कुल एंड में, बिल्कुल एंड में आप देखोगे तो एक छोटा सा बैग लाइक स्ट्रक्चर है। बहुत सारे ऐसे बैग लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, बहुत सारे millions of bag like structures होते हैं। इन बैग लाइक स्ट्रक्चर्स का नाम है स्टूडेंट्स एल्वियोलस। एल्वियोलस जो है वो एक सिंगुलर वर्ड है, उसका प्लुरल होता है एल्वियोली, एल्वियोली, राइट स्टूडेंट्स। देखो Biology में कई बार ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है कि सिर्फ एस लगाने और हटाने से सिंगुलर प्लुरल नहीं होता है, कई बार अलग हो जाते हैं सिंगुलर प्लुरल वर्ड्स। वैसा ही यहां पर है, ये जो बैग लाइक स्ट्रक्चर्स है उनका नाम है एल्वियोलस। एक उनके एक का बात कर रहे हो तो एल्वियोलस सिंगुलर, और बहुत सारों की बात कर रहे हो तो alveoli, right student. This is very important कि जो windpipe है वो फर्दर ब्रांचिंग होती है उसकी lungs में, और उनके एंड में क्या होता है बैग लाइक स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं एल्वियोलस या फिर उसका प्लुरल एल्वियोली, राइट स्टूडेंट्स। अब आप देखें ये जो windpipe है उसकी दो ब्रांचेज हुई, एक इस लंग के अंदर गया, एक इस लंग के अंदर गया, फिर वो फर्दर बहुत सारे ब्रांचेज में डिवाइड हुई। अब देखो शुरू के जो ब्रांचेज होती हैं वो थोड़ी मोटी होंगी, आप समझ सकते हो, लेकिन जो बाद के और ब्रांचेज होंगी वो पतली होती जाएंगी, पतली होती जाएंगी। तो शुरू के जो ब्रांचेज होती हैं उनके ऊपर भी रिंग ऑफ कार्टिलेज होता है, जैसा कि यहां पर था, जैसा कि यहां पर था, वैसे उनके ऊपर भी रिंग ऑफ कार्टिलेज होता है। लेकिन जो बहुत पतली ब्रांचेज होती हैं उनके ऊपर रिंग ऑफ कार्टिलेज नहीं होता है स्टूडेंट्स, आप समझ रहे हो बात? तो बड़ा सिंपल सा है, बड़ा इंपॉर्टेंट भी है।
अब देखो ये जो थोड़े मोटे ब्रांचेज हैं जिनके ऊपर रिंग ऑफ कार्टिलेज है उसको बोलते हैं bronchus, but bronchus is singular, उसका प्लूरल नेम है ब्रोंकाई, ब्रोंकाई, राइट स्टूडेंट्स। तो यहां पर भी वही एस को हटाने या लगाने से सिंगुलर प्लूरल नहीं होता है, आपको ध्यान देना पड़ेगा नाम पे स्टूडेंट्स, राइट। तो ये कैसी ब्रांचेज है जो मोटी है, ठीक है, और उनके ऊपर रिंग ऑफ कार्टिलेज है। अच्छा, अब जो पतली ब्रांचेज हैं स्टूडेंट्स जिनके ऊपर रिंग ऑफ कार्टिलेज नहीं है उनको बोलते हैं ब्रोंक्योली, और उसका प्लूरल होता है ब्रोंक्योलीज, ठीक है। यहां पर सिर्फ एस हटाने और लगाने से ही सिंगुलर प्लूरल हो जाता है students. I hope you understand this. तो स्टूडेंट आपको समझ में आ रहा होगा, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा रिवाइज कर देता हूं कि ये यहाँ पे windpipe है, फिर वो ब्रांच हुई, ठीक है, तो उन ब्रांचेस को हम बोलते हैं ब्रोंकाई, फिर वो फर्दर पतली पतली ब्रांचेस में डिवाइड होती है उनको बोलते हैं ब्रोंक्योलीज, और वो जो ब्रोंक्योलीज हैं they end up in bag like structures, जिनको क्या बोलते हैं alveoli, right students. तो I hope आपको ये पूरा स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। तो क्या हुआ यहाँ पे, नॉस्ट्रल से हवा अंदर आई, फिर नेसल पैसेज से गई, फिर फेरिनेक्स, फिर लैरिनेक्स, फिर trachea, और फिर इन, अ, ब्रांचेज से, और फाइनली किसमें, एल्वियोली में। फिर वहां पे जाके हवा का क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा, राइट। अच्छा, एक और चीज यहां पे स्टूडेंट्स, दोनों lungs जो होते हैं उनके ऊपर एक थिन मेम्ब्रेन होती है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको बोलते हैं प्लेयोरा। क्या बोलते हैं, प्लेयोरा। तो हम देख सकते हैं pleura is a thin membrane covering both the lungs. तो ये बच्चों respiratory system के सारे ऑर्गन्स की बात हो गई, और आपको ये समझ में आ गया कि बॉडी में हवा हमारे अंदर आई और फिर इस रास्ते से होते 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 फाइनली वो एल्वियोली में बैग लाइक स्ट्रक्चर में पहुंच गई। और हवा का वहां पहुंचने के बाद क्या हुआ ये हम समझना चाहते हैं, लेकिन वो समझने के लिए सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा व्हाट इज डिफ्यूजन। तो डिफ्यूजन क्या होता है स्टूडेंट्स, ये तो हमें अच्छे से पता है, फिजिक्स में हम कई बार देख चुके हैं, लेकिन स्टूडेंट्स फिर भी थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं। डिफ्यूजन का सबसे क्लासिक एग्जांपल है स्टूडेंट्स कि आप ऐसा सोचो कि आपके पास वेसल में वाटर है और आपने उसमें इंक का एक ड्रॉप डाल दिया। तो अब यहां पे क्या होता है स्टूडेंट्स, देखो इंक तो आपने सिर्फ यहां पे डाला है, यहां पे डाला है, लेकिन थोड़ी देर में क्या होगा स्टूडेंट्स, धीरे धीरे ये इंक जो है पूरे वाटर में स्प्रेड हो जाएगा और पूरा वाटर जो है वो इंक के कलर का हो जाएगा, राइट। इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन। डिफ्यूजन। लेकिन ऐसा होता क्यों है स्टूडेंट्स, तो देखो मैं आपको बताता हूं। Uh, let me take this diagram students, इसमें मैं डिफरेंट स्टेजेस दिखा रहा हूं। यहां पर आप देखो आपने इंक जस्ट डाला है यहां पे वाटर में, अभी यहां पे इंक थोड़ा सा, आप देखो थोड़ा सा इंक जो है वो फैल चुका है, ठीक है, और यहां पे इंक पूरा फैल के पूरे वाटर को ब्लू कर चुका है, ठीक। तो इंक क्यों फैल रहा है? तो देखो स्टूडेंट्स क्या होता है कि यहां पर जो इंक वाला रीजन है वहां पे इंक के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे, हम बोल सकते हैं यहां पे high concentration of ink molecules, सही है, high concentration of ink molecules. लेकिन ये जो सराउंडिंग का रीजन है वहां पे तो सिर्फ वाटर के मॉलिक्यूल्स होंगे, इंक वहां पे पहुंचा नहीं है। तो हम ऐसा सोच सकते हैं कि वहां पे इंक के मॉलिक्यूल्स का कंसंट्रेशन कैसा है, low, low concentration of इंक मॉलिक्यूल्स इनफैक्ट है ही नहीं कंसंट्रेशन, तो लो कंसंट्रेशन ही बोल सकते हैं। अब देखो फिजिक्स में ये कॉन्सेप्ट होता है कि चीजें जो हैं वो हाई कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करना चाहती है। कोई भी चीज जो है वो हाई कंसंट्रेशन के रीजन से लो कंसंट्रेशन के रीजन की तरफ मूव करना चाहती है। तो वही यहां पे भी हो रहा है स्टूडेंट्स। यहां पे मॉलिक्यूल्स का हाई कंसंट्रेशन है और सराउंडिंग में मॉलिक्यूल्स का लो कंसंट्रेशन है। तो ये जो इंक के मॉलिक्यूल्स हैं वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करना चाहते हैं, इसलिए वो मूव करके इधर आ रहे हैं जहां लो कंसंट्रेशन है, और इंक के मॉलिक्यूल्स हर जगह फैल जा रहे हैं, तो पूरा वाटर जो है वो ब्लू हो जा रहा है। I hope you get this students. वैसा ही एक और एग्जांपल मैं आपको दे सकता हूं। थिंक ऑफ दिस सेटअप। यहां पे आप देखो ये एक थिन मेम्ब्रेन है जो पूरे बॉक्स को दो पार्ट में डिवाइड कर रही है, और ये परमिएबल मेम्ब्रेन है, मतलब चीजें जो है इसके इधर उधर जा सकती हैं। अब यहां पर आप सोचो कि हवा के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं और यहां पे कम है, तो यहां पे कंसंट्रेशन कैसा है स्टूडेंट्स? हाई, और यहां पे कंसंट्रेशन कैसा है? लो। तो यहां पे अगर आप इस सिस्टम को छोड़ दोगे तो क्या होने वाला है यहां पे? यहां पे ये जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करेंगे, तो ये मॉलिक्यूल्स इधर की तरफ जाने लगेंगे और कुछ देर बाद आपको ऐसा सीन दिखाई देगा स्टूडेंट्स, ठीक है। मॉलिक्यूल्स इधर से इधर आ गए, राइट, बहुत सारे, सारे नहीं, बहुत सारे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आपको, अ, डिफ्यूजन का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। अब वो कॉन्सेप्ट यहां respiration में कैसे अप्लाई होता है, लेट अस सी that. तो स्टूडेंट इस सबको हटाते हैं और वापस से फोकस करते हैं यहां पे। स्टूडेंट्स आपको एरोबिक respiration तो याद है ना स्टूडेंट्स, हमने पढ़ा था क्या होता है एरोबिक respiration में। तो स्टूडेंट्स हमारे बॉडी में जो भी सेल्स होते हैं उनमें एरोबिक respiration होता है ताकि वो एनर्जी प्रोड्यूस कर सकें। जैसे कि यहां पर एक सेल ले लेते हैं हम, ठीक है, तो इसमें भी एरोबिक respiration हो रहा होगा, ठीक है। तो एरोबिक respiration में क्या होता है, ग्लूकोज जो होता है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और रिएक्ट करके क्या बनाता है students, energy and carbon dioxide. तो वो रिएक्शन जो है वो इस सेल में भी हो रही होगी। तो कैसे हो रही होगी, लेट्स सी। तो देखो यहां पे ग्लूकोज आया होगा समहाउ, ठीक है। अब रिएक्शन करने के लिए इसको ऑक्सीजन चाहिए, इस सेल को क्या चाहिए, ऑक्सीजन। लेकिन ऑक्सीजन कहां पर है स्टूडेंट्स, ऑक्सीजन तो एल्वियोली में है, एल्वियोली में है। देखो ऑक्सीजन वाली जो हवा है, ऑक्सीजन तो एटमॉस्फेयर में होता है, तो वो हवा जो है वो हमने अंदर ली, अंदर ली, अंदर ली और इस रास्ते से होते होते एल्वियोली तक पहुंची। तो इन एल्वियोली में ऑक्सीजन है स्टूडेंट्स। सो समहाउ ये जो ऑक्सीजन है वो इस सेल तक पहुंचेगा। कैसे ये एल्वियोली से सेल तक पहुंचेगा स्टूडेंट्स, वो मैं आपको बताने वाला हूं थोड़ी देर में, बस थोड़ा सा पेशेंस रखें, ठीक है। तो समहाउ एल्वियोली से इस सेल तक ऑक्सीजन पहुंचेगा, वो ऑक्सीजन जो है ग्लूकोज के साथ रिएक्शन करेगा एरोबिक respiration वाली, ठीक है स्टूडेंट्स। तो एनर्जी प्रोड्यूस होगी और कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रोड्यूस होगी। अब यहां पर इस सेल में जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हुआ है स्टूडेंट्स, वो बॉडी के लिए हार्मफुल होता है, उसको बॉडी से बाहर निकालना होता है।
तो वो बाहर कैसे निकलता है? वो कार्बन डाइऑक्साइड समहाउ इस सेल से एल्वियोली तक पहुंचेगा। कैसे पहुंचेगा मैं भी आपको बताने वाला हूं, बट अभी आप मान लें कि समहाउ वो कार्बन डाइऑक्साइड सेल से एल्वियोली तक पहुंचेगा, और एक बार वो एल्वियोली तक पहुंच गया स्टूडेंट्स, तो जिस रास्ते से हवा अंदर आई थी उसी रास्ते से वो कार्बन डाइऑक्साइड वाली हवा जो है वो बाहर चली जाएगी, बाहर चली जाएगी। समझ में आ रही बात? फिर से मैं आपको बताता हूं, ऑक्सीजन वाली हवा अंदर आई, अंदर आई, अंदर आई, तो ऑक्सीजन एल्वियोली में पहुंचा। समहाउ एल्वियोली से वो ऑक्सीजन जो है वो सेल तक पहुंच जाएगा, वहां पे एरोबिक respiration होगा, ये वाली रिएक्शन, तो एनर्जी प्रोड्यूस होगी और कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रोड्यूस होगा। उस कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना जरूरी है, तो सेल में कार्बन डाइऑक्साइड बना, वो कार्बन डाइऑक्साइड समहाउ एल्वियोली तक पहुंचेगा। कैसे पहुंचेगा मैं आपको बताऊंगा, और फिर उसी रास्ते से बाहर निकल जाएगा स्टूडेंट्स। समझ में आ रही बात? देखो स्टूडेंट्स, हम सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, राइट। तो जब मैंने सांस ली तो हवा अंदर ली, ऑक्सीजन वाली हवा जो है मैंने अंदर ली, वो मेरे एल्वियोली तक गई, वो मेरे एल्वियोली तक गई, फिर यहां गई, यहां पे एरोबिक respiration हुआ, फिर यहां पे कार्बन डाइऑक्साइड बना, वो यहां आया और फिर बाहर आया। तो जब मैं ब्रीद आउट कर रहा हूं, ब्रीद आउट कर रहा हूं, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड वाली हवा बाहर निकल रही है। समझ में आ रही बात? तो मैंने ब्रीद इन किया, ब्रीद आउट किया, तो ब्रीद इन किया तो ऑक्सीजन वाली हवा अंदर, ब्रीद आउट किया तो कार्बन डाइऑक्साइड वाली हवा बाहर। I hope you follow this students. तो अब स्टूडेंट्स हम देखेंगे कि कैसे ऑक्सीजन एल्वियोली से सेल तक आता है और कैसे कार्बन डाइऑक्साइड सेल से एल्वियोली तक आता है। तो ये जो गैस का रहस्यमय एक्सचेंज है, ट्रांसफर है, ट्रांसफर वो कैसे होता है? तो स्टूडेंट्स सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो ट्रांसफर है वो ब्लड के कारण होता है। ब्लड उस गैसेस को यहां से वहां ले जाता है। लेकिन कैसे ले जाता है वो समझाने से पहले मैं ब्लड के बारे में एक छोटी सी बात आपको बताना चाहता हूं विच इज इंपॉर्टेंट. देखो यहां पर, यहां पर ब्लड हमारे लिए दो टाइप का होगा, ठीक है। एक ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन डिसॉल्व है और एक ऐसा ब्लड जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड डिसॉल्व है। देखो स्टूडेंट्स, ब्लड एक बहुत इंपॉर्टेंट लिक्विड होता है हमारे बॉडी के लिए और उसको हम बहुत डिटेल में आगे सर्कुलेटरी सिस्टम में पढ़ेंगे, बट थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं। ब्लड जो है वो एक ऐसा लिक्विड है जिसमें ऑक्सीजन डिसॉल्व हो सकता है या जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी डिसॉल्व हो सकता है, ठीक है। जब ब्लड में ऑक्सीजन डिसॉल्व होता है तो ब्लड का कलर जो है वो ब्राइट रेड होता है, और जब उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा डिसॉल्व होता है तो उसका कलर थोड़ा डार्क रेड हो जाता है, ठीक है, ऐसा होता है। लेकिन स्टूडेंट्स Biology में इन दोनों सिचुएशन को बहुत क्लियरली डिस्टिंग्विश करने के लिए, क्लियरली डिस्टिंग्विश करने के लिए क्या करते हैं, इस केस में जब ऑक्सीजन बहुत डिसॉल्व है तो ब्लड को रेड बनाते हैं, और इस केस में जब कार्बन डाइऑक्साइड बहुत डिसॉल्व है तो ब्लड को ब्लू बनाते हैं, ब्लू बनाते हैं। प्लीज नोट, सिर्फ बनाते हैं ब्लू है, होता नहीं है ब्लू, ब्लड कभी ब्लू नहीं होता है। इस केस में वो डार्क रेड होता है, डार्क रेड होता है, बट डार्क रेड और लाइट रेड में कुछ ज्यादा फर्क आसानी से पता नहीं चलेगा, इसलिए इस केस को रेड बना लेते हैं और इस केस को बुक्स में ब्लू बनाते हैं ताकि देखते ही पता चले कि अच्छा ब्लड को ब्लू बनाया मतलब उसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स है ज्यादा, रेड बनाया मतलब उसमें ऑक्सीजन मिक्स है ज्यादा, राइट स्टूडेंट्स। चलो ये बात अगर आपको डाइजेस्ट हो गई है तो अब हम देखते हैं कि यहां पर क्या होता है, कैसे गैस का ट्रांसफर होता है। तो उसके लिए ये एल्वियोली जो है स्टूडेंट्स, उसका एक मैग्नीफाइड व्यू हमें यहां पे बनाना पड़ेगा। ये जो एल्वियोली है स्टूडेंट्स, उसके अराउंड ब्लड कैपिलरीज होती है बहुत सारी, वो एल्वियोली को सराउंड कर रही होती है बहुत अच्छे से, जैसा कि आप देख सकते हो। और यहां पे आप देख सकते हो कि ब्लड का अलग कलर भी बनाया गया है और उसका मतलब आप समझ रहे होंगे, अभी भी मैंने आपको बताया है। तो क्यों यहां पे कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है और क्यों यहां पे ऑक्सीजन ज्यादा है, वो अभी आपको समझ में आ जाएगा स्टूडेंट्स। बट उससे पहले आपको ध्यान देने की जरूरत है इस वर्ड कैपिलरी पे। देखो कैपिलरी का मतलब होता है very thin tube, very thin tube. तो हमारे बॉडी में बहुत सारी ऐसी कैपिलरीज होती हैं जिसमें ब्लड फ्लो करता है स्टूडेंट्स, जिसमें ब्लड फ्लो करता है। और खास बात क्या होती है कैपिलरीज की कि उनका जो वॉल होता है वो बहुत थिन होता है। इस वॉल के ब्लड कैपिलरी का जो वॉल है वो थिन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता हूं। ये थिन होने से ये थोड़ा थोड़ा परमीएबल होता है, इसमें कुछ कुछ पोर्स होते हैं जिससे चीजें अंदर बाहर जा सकती हैं, अंदर बाहर जा सकती हैं। अगर ये थिक होता तो आप सोच सकते हैं कि इसमें पोर्स नहीं होते और चीजें अंदर बाहर नहीं जा पाती। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, देखो क्या होता है। सपोज करो ऐसी सिचुएशन है कि कोई गैस यहां पे बहुत ज्यादा है, ठीक है, बहुत ज्यादा है यहां पे, ठीक है, लेकिन ब्लड में वो डिसॉल्व नहीं है, ब्लड में डिसॉल्व नहीं है। तो यहां पे आप डिफ्यूजन को याद करो स्टूडेंट, जो थोड़ी देर पहले हमने रिकॉल किया था। यहां पे उस गैस का बहुत हाई कंसंट्रेशन हो गया, अंदर जो है वो लो कंसंट्रेशन हो गया। तो यहां पे क्या होगा स्टूडेंट्स, डिफ्यूजन, डिफ्यूजन, और गैस के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो अंदर की तरफ डिफ्यूज कर जाएंगे और, अ, ब्लड में जाके मिक्स हो जाएंगे स्टूडेंट्स, मिक्स हो जाएंगे। इसका उल्टा भी हो सकता है, उल्टा आप समझ रहे होंगे। सपोज करो कोई गैस है जो ब्लड में बहुत डिसॉल्व है, तो ब्लड में उसके बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं लेकिन बाहर नहीं है, बाहर नहीं है, तो फिर से यहां पे डिफ्यूजन होगा। कैसे होगा students? High concentration to low concentration, तो मॉलिक्यूल्स जो है वो बाहर आएंगे, राइट स्टूडेंट्स। सो आप देखें थिन होने के कारण यहां पे पोर्स हैं इस वॉल में, जिसके कारण डिफ्यूजन ऑफ गैस हो सकता है, गैस अंदर भी जा सकती है और बाहर भी आ सकती है। That's why this is very important कि ये वॉल्स कैसे हैं, थिन स्टूडेंट्स। तो आप समझ रहे होंगे यहां पर ये जो कैपिलरीज है एल्वियोली के अराउंड, उनमें डिफ्यूजन होने वाला है। कैसे होगा अभी मैं बता रहा हूं आपको। तो ये तो मैंने ले लिया एल्वियोली, उसके अराउंड कैपिलरीज है, आपको समझ में आया। वैसे अगर मैं इस सेल की भी बात करूं स्टूडेंट्स, तो उस सेल को मैं यहां बनाता हूं और इस सेल के अराउंड भी उसी तरीके से बहुत सारी कैपिलरीज होती हैं, ठीक है, ब्लड की कैपिलरीज होती है, ठीक है। अब देखो यहां से ये जो ब्लड निकल रहा है स्टूडेंट्स, रेड वाला, ठीक है, तो ब्लड के जो वेसल्स है वो तो पूरे बॉडी में, पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। तो यही जो ब्लड है, ठीक है, वो किसी ना किसी रास्ते से यहां इस सेल तक आएगा, ठीक है, और यहां से इस सेल से जो ब्लड निकल रहा है ब्लू वाला, वो ही किसी ना किसी रास्ते से बेसिकली इस एल्वियोली तक जाएगा, ठीक है।
समझ में आ रही बात? तो क्योंकि ब्लड के जो वेसल्स है वो पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूटेड है, वो बॉडी के हर पार्ट को एक्चुअली कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से निकलने वाला ब्लड किसी ना किसी रास्ते से ब्लड से होते हुए यहाँ तक पहुंचेगा, फिर यहाँ से निकलने वाला ब्लड किसी ना किसी रास्ते से होते हुए यहाँ तक पहुंचेगा। अब देखो होता क्या है, तो यहाँ पर आप देखो ये ब्लड जब कैपिलरी से पास हो रहा है एल्वियोली के ऊपर से, तो क्या होता है, हवा जो है वो बाहर की हवा इस एल्वियोली में आई है, तो वो जो हवा है उसमें बहुत ऑक्सीजन है स्टूडेंट्स, ऑक्सीजन बहुत है उसमें। लेकिन आप देखो जो ब्लड यहाँ पे आ रहा है वो ब्लू बनाया गया है, तो मतलब उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है, ऑक्सीजन ज्यादा नहीं है। उसमें क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है, ऑक्सीजन नहीं है ज्यादा। एल्वियोली में बहुत सारा ऑक्सीजन है, तो क्या होगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे डिफ्यूजन होगा, डिफ्यूजन एल्वियोली से ऑक्सीजन ब्लड में आ जाएगा, वेरी इंपॉर्टेंट, एल्वियोली से ऑक्सीजन ब्लड में आ जाएगा, ब्लड में डिसॉल्व हो जाएगा। अब ये जो ब्लड है वो ऑक्सीजन रिच हो गया, इसलिए इसको रेड बनाया गया है, उसमें बहुत ऑक्सीजन है। अब ये ब्लड जहाँ भी जाएगा ऑक्सीजन लेके जाएगा, सही है ना, तो किसी ना किसी रास्ते से वो ब्लड इस सेल तक आया। अब यहाँ पर जो ब्लड आया उसमें बहुत सारा ऑक्सीजन है, इसलिए वो डिफ्यूज होके बाहर निकलेगा और सेल में जाएगा, सेल में जाएगा, राइट। सो आप देखो सेल को मिल गया ना ऑक्सीजन, यहाँ से ब्लड से होता हुआ ऑक्सीजन सेल को मिल गया। यहाँ पे एरोबिक respiration होगा तो क्या बनेगा स्टूडेंट्स, कार्बन डाइऑक्साइड। अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ बना सेल में, वो डिफ्यूजन से ब्लड में चल जाएगा, डिफ्यूजन से ब्लड में चल जाएगा, क्योंकि ब्लड जो आया था उसमें ऑक्सीजन ज्यादा था, कार्बन डाइऑक्साइड कम था, कम था या नहीं था, तो सेल से कार्बन डाइऑक्साइड इस ब्लड में चल जाएगा, ठीक है, इसलिए इस ब्लड को अब ब्लू बनाया जा रहा है। अब ये ब्लड जहाँ भी जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड लेके जाएगा, तो किसी ना किसी रास्ते से वो वापस यहाँ आया स्टूडेंट्स, ठीक है, तो यहाँ पर आया तो कार्बन डाइऑक्साइड लेके आया। अब इस ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड डिफ्यूज होके एल्वियोली में चला जाएगा, एल्वियोली में, और वो एल्वियोली में गया तो फिर उसी रास्ते से बाहर निकल जाएगा। समझ में आई बात आपको स्टूडेंट्स कि कैसे यहाँ पे एल्वियोली से सेल तक गैस का एक्सचेंज हो रहा है, ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का, थ्रू ब्लड। हो सकता है आपको इसमें थोड़ा सा डाउट हो तो वीडियो को रिवाइंड करके देखें आप स्टूडेंट्स, इसको आपको कई बार देखना चाहिए ताकि आपके दिमाग में एकदम घुस जाए। वीडियो से पढ़ने का यही तो फायदा है, you can rewind things as many times till you grasp it fully, fully and deeply. Fine, अब देखो कुछ और बताता हूँ मैं आपको। देखो जब हम हवा अंदर लेते हैं स्टूडेंट्स तो उसको क्या बोल रहे हैं, ब्रीद इन या फिर इनहेलेशन, ठीक है स्टूडेंट्स। और फिर जब हम हवा बाहर निकालते हैं स्टूडेंट्स उसको क्या बोलते होंगे, ब्रीद आउट, ठीक है, या फिर एक्सहेलेशन। अब देखो जब हम हवा अंदर लेते हैं स्टूडेंट्स, ब्रीद इन करते हैं, तो उस हवा का क्या कॉम्पोजिशन होता है वो तो आपको पता ही है स्टूडेंट्स, क्योंकि जो हवा हम अंदर ले रहे हैं वो तो एटमॉस्फेरिक हवा है, तो जो एटमॉस्फेरिक हवा का कंपोजिशन है वही उस हवा का कंपोजिशन हुआ ना। तो उसमें ऑक्सीजन कितना परसेंट होगा स्टूडेंट्स, 21%, राइट, you know that. उसमें कार्बन डाइऑक्साइड कितना होता होगा स्टूडेंट्स, 0.04% स्टूडेंट्स, ठीक है। उसमें वाटर वेपर कितना होता होगा? बहुत कम होता है स्टूडेंट्स, ठीक है। ऐसे तो उसमें नाइट्रोजन वगैरह भी होता है, बट वो हमारे लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम उसकी बात नहीं कर रहे, ठीक है। तो स्टूडेंट जो हवा हम अंदर लेते हैं उसमें आप देखो ऑक्सीजन बहुत ज्यादा होता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है थोड़ा, बट मेन ऑक्सीजन होता है, राइट, दैट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। क्योंकि हम हवा अंदर ले ही किसके लिए रहे हैं? ऑक्सीजन के लिए। तो हवा हम अंदर लेते हैं वो एल्वियोली तक जाती है, उसमें से जो ऑक्सीजन है वो सेल तक जाता है, सेल तक जाता है, ठीक है। अच्छा, अब जो हवा हम ब्रीद आउट करते हैं, बाहर निकालते हैं, उसमें क्या होता है? What do you think? उसमें कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में आपको क्या लगता है? उसका परसेंटेज 0.04 ही रहता होगा या कुछ चेंज हो जाता होगा स्टूडेंट्स? आप मुझे बताएँ। उसका परसेंटेज बढ़ के 4.4% हो जाता है स्टूडेंट्स। क्यों हो गया ऐसा? क्योंकि जो हवा गई थी अंदर उसमें तो कार्बन डाइऑक्साइड नेग्लिजिबल टाइप था, लेकिन यहां पर जब एरोबिक respiration हुई तो कार्बन डाइऑक्साइड बना, वो कार्बन डाइऑक्साइड यहां आया, ठीक है। तो बाहर निकलने वाली हवा में कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा हो गया students. And what about oxygen? बाहर निकलने वाली हवा में ऑक्सीजन का क्या होता है? ऑक्सीजन कम होकर 16% हो जाता है। यहां पे थोड़ा सा ध्यान देंगे, बच्चों को ऐसा लगता है कि बाहर निकलने वाली हवा में ऑक्सीजन होता ही नहीं है, ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स। देखो क्या हुआ, हवा अंदर गई, उसमें तो बहुत ज्यादा ऑक्सीजन था 21%, उसमें से कुछ ही ऑक्सीजन अंदर जा पाता है सेल तक, बाकी रह जाता है, बाकी नहीं जा पाता है इधर। तो जो रह गया वो तो बाहर निकलेगा ना स्टूडेंट्स। तो वही है, वही है ये 16%। समझ में आई बात? बट द इंपॉर्टेंट थिंग इज कि कार्बन डाइऑक्साइड का अमाउंट बढ़ गया है बाहर निकलने वाली हवा में स्टूडेंट्स, ठीक। अच्छा, एक और चीज, वाटर वेपर। वाटर वेपर के बारे में क्या लगता है आपको स्टूडेंट्स? बाहर निकलने वाली हवा में, बाहर निकलने वाली हवा में वाटर वेपर ज्यादा होता है, हाई होता है। ऐसा क्यों स्टूडेंट्स? जो हवा अंदर आई थी उसमें वाटर वेपर बहुत कम था, जो बाहर जा रही है उसमें ज्यादा क्यों हो गया? स्टूडेंट्स आप बताएं, सोचें क्या हो रहा है यहाँ पे। स्टूडेंट्स अगर आप एरोबिक respiration का जो इक्वेशन है उसको याद करोगे ठीक से, हमने पढ़ा था, तो उसमें जब ग्लूकोज और ऑक्सीजन रिएक्ट करते हैं तो फाइनली वाटर भी बनता है, वाटर भी बनता है। तो यहां पे सेल में जब एरोबिक respiration हुआ तो वाटर भी बना, वो वाटर जो है वही वेपर के फॉर्म में बाहर निकल रहा है बॉडी से, इसलिए वाटर वेपर ज्यादा है बाहर निकलने वाली हवा में। I hope you understand this students, ठीक है। तो अब डियर स्टूडेंट्स, ब्रीद इन और ब्रीद आउट से रिलेटेड मैं एक और चीज आपको बताना चाहता हूं। देखो, जब हम हवा अंदर लेते हैं और बाहर छोड़ते हैं तो हमारी बॉडी जो है वो एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट करती है। आप देखो, तो आपने देखा कैसे एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट हो रही है स्टूडेंट्स, राइट। आप यहां पर भी देखो, जैसे हम ब्रीद इन ब्रीद आउट कर रहे हैं तो जो पार्ट है lungs और बाकी चीजें वो एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। तो मैं यहाँ पे दो फोटोग्राफ बना देता हूं आपके लिए। ये उस टाइम का है जब हम ब्रीद इन कर रहे हैं और ये उस टाइम का है जब हम ब्रीद आउट कर रहे हैं। तो दोनों में क्या डिफरेंस समझ में आ रहा है आपको? जब हम ब्रीद इन करते हैं तो lungs बड़े हो जाते हैं। क्यों बड़े हो जाते हैं स्टूडेंट्स? क्योंकि हम ब्रीद इन कर रहे हैं।
तो हवा अंदर ले रहे हैं ना, हवा अंदर ले रहे हैं तो lungs जो है उसमें हवा भर जाती है, भर जाती है तो फूल के बड़ा हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे lungs बड़े हो गए। ब्रीद आउट करने पे lungs जो है छोटे हो जाते हैं। क्यों छोटे हो जाते हैं? क्योंकि हम हवा बाहर निकाल रहे हैं ब्रीद आउट करते टाइम, तो lungs खाली हो गया तो वो छोटा हो गया स्टूडेंट्स, राइट। इतना ही नहीं स्टूडेंट्स, यहां पर आप देखें lungs के बड़े होने से डायफ्राम नीचे हो गया है, यहां पे lungs के छोटे होने से डायफ्राम जो है वो ऊपर आ गया है, राइट। फिर रिब केज को भी देखें आप, इसमें रिब केज भी थोड़ा सा फूल जाता है और थोड़ा ऊपर मूव करता है, ऊपर। इस केस में रिब केज थोड़ा कंप्रेस हो जाता है, छोटा हो जाता है और नीचे की तरफ मूव करता है, ठीक है, this important, थोड़ा सा नीचे की तरफ, राइट। सो जब हम ब्रीद इन ब्रीद आउट करते हैं तो हमारे बॉडी में कुछ इस तरह से मूवमेंट्स होते हैं। Now we can actually talk about rate of breathing. Rate of breathing का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, कि हम कितने जल्दी जल्दी ब्रीद इन ब्रीद आउट कर रहे हैं, राइट। तो स्टूडेंट्स क्या होता है कि एक मिनट में हम लोग लगभग 15 टू 18 टाइम्स ब्रीद इन ब्रीद आउट करते हैं, ठीक है, 15 से 18 बार ब्रीद इन और ब्रीद आउट करते हैं जनरली। लेकिन स्टूडेंट्स अगर हम कोई फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं बहुत, जैसे कि आप बहुत तेज तेज दौड़ रहे हो, तो आप बहुत फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हो, तो उस टाइम आपको बहुत एनर्जी चाहिए होती है। तो बहुत एनर्जी आपको कैसे मिलेगी? आपके बॉडी में जो एरोबिक respiration हो रहा है बहुत जल्दी जल्दी होने लगेगा स्टूडेंट्स, ताकि जल्दी जल्दी एनर्जी बने और आपको मिले। अब एरोबिक respiration अगर बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है तो आपकी बॉडी को ऑक्सीजन बहुत जल्दी जल्दी और बहुत ज्यादा चाहिए होगा स्टूडेंट्स। तो उस केस में क्या होता है, ये जो ब्रीद इन ब्रीद आउट का प्रोसेस है वो इससे काफी फास्ट हो जाता है, बहुत जल्दी जल्दी ब्रीद इन ब्रीद आउट करने लगते हो ताकि आपको ज्यादा ऑक्सीजन मिले और एरोबिक respiration ज्यादा हो तो एनर्जी ज्यादा प्रोड्यूस हो जो आपको चाहिए, राइट स्टूडेंट्स। तो इस तरह से ब्रीद इन ब्रीद आउट का रेट भी वेरी करता है।